सोशल मीडिया पे लगातार आजकल आप लोग देखते होंगे कि संतो बाबा के नाम से लगातार वीडियो वायरल होते रहता है। आखिर क्या है संतो बाबा की सच्चाई? क्या संतो बाबा सच में चमत्कार करते हैं या फिर अंधविश्वास को बढ़ावा देते हैं? बहुत सारे लोगों का ऐसा कमेंट आता है कि विज्ञान का युग है, 2024 में साइंटिस्ट लोग चांद पे पहुंच गए, लेकिन ये कौन सा बाबा उत्पन्न हो गए हैं जो झाड़ फूक करके लोगों के बीमारी को ठीक कर देते हैं। ऐसा लगातार लोगों का कमेंट आता है कि बाबा नहीं, ये ढोंगी बाबा है। आज सारा सच्चाई हम बोलेंगे, सारा सच्चाई सामने जो बाबा है उनसे बात करेंगे, आखिर सच में बाबा चमत्कार करते हैं या फिर अंधविश्वास को बढ़ावा देते हैं। बाबा स्वागत है आपका TV TIMES NEWS पे।
बाबा स्थान में संतो बाबा स्थान दरबार में आपका भी स्वागत है।
जी
जय संतो बाबा, जय माता दी।
बाबा, बहुत लोगों का ऐसा सवाल है कि आप जो इस तरीके से लोगों को ठीक कर देते हैं, जो बौक आते हैं उसको आप बुला देते हैं, जो चल नहीं पाते हैं उसको आप चला देते हैं, कैसे ये आप कर पाते हैं? ये कहीं अंधविश्वास तो नहीं आप बढ़ा रहे हैं?
अगर हम करते तो अभी भी करते हैं, लेकिन हम नहीं करते हैं।
जी
ये सब संत बाबा का दया है, संतो बाबा का दया है। ये सब तो धाम पर ही होता है।
जी।
होता है तो नहीं इतना आते हैं, नहीं होता तो क्यों आते हैं।
अच्छा, ये संतो बाबा कौन है, लोग जानना चाहते हैं।
संतो बाबा उतना बहुत लंबा कहानी है।
जी।
बता दें कि संतो बाबा का वो स्थान है, वहाँ संतो बाबा एक इंसान ही थे, तपस्वी थे।
जी। अच्छा,
वो लुप्त हो गए हैं, शरीर लेकर के लुप्त हुए हैं।
कितना दिन पहले वो लुप्त हो गए हैं?
ये तो हमको पता नहीं है, लेकिन जो ग्रामवासी पुराने लोग बोलते हैं, लमसम बोलते अभी जो सुनते हैं हम, तीन चार सौ साल पहले लुप्त हुआ है।
अच्छा अच्छा।
उन्हीं का हाथ का अभी भी चूटा रखा गया है वहाँ पे, मंदिर में, जहाँ लुप्त हुआ है, शरीर को छोड़ा गया है वहाँ पे।
अच्छा, उस, उस मंदिर में। हम्म। हम्म। हम्म।
खराम भी है उनका, चूटा खराम अभी मौजूद है उनका।
अच्छा अच्छा। तो यानी कि वहाँ पे जो भी कृपा होता है वही संतो बाबा का कृपा ही होता है वहाँ पे।
हाँ, वहाँ पे संतो बाबा की कृपा होता है।
हम्म। अच्छा, ये कैसे हो जाता है जो आदमी डॉक्टर नहीं कर पाता है, जो लोगों को ठीक नहीं कर पाता है? हम सुने हैं वीडियो में, हम लोग भी उनका इंटरव्यू लिए हैं, लेकिन आम लोग कहते हैं कि ये सब फेक है, वो सब ढोंगी है, वो सब होता ही नहीं है, विज्ञान नहीं कर पाया, बाबा कैसे करेंगे? आप उनको क्या जवाब देंगे?
जवाब देंगे कि आप भी आइए, संतो बाबा धाम आइए और कुछ न कुछ लेकर के आइए और पूछिए, देखिए होता है नहीं होता है।
हम्म। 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 अच्छा, क्या वैसे लोगों को आप जवाब देना चाहेंगे जो कि आपको लाइव के माध्यम से आपसे बात करना चाहेंगे कि सच में वो क्या सोच रहे हैं, क्या बोल रहे हैं? क्या आपका इस तरह का परीक्षा होगा तो आप उसमें आएंगे?
जवाब तो देंगे, लेकिन उनके मन की बात बताने के लिए तो धाम पे ही उनको आना पड़ेगा।
जी बिल्कुल, धाम पे ही आएंगे वो।
हाँ।
एकदम लाइव के माध्यम से आप उनकी मन की बातों को बता देंगे, जैसे bageshwar dham के बाबा बताते हैं।
हाँ। हाँ, सब बाबा का आशीर्वाद है, होगा।
बिल्कुल हो जाएगा।
हाँ, होगा, क्यों नहीं होगा जब आएंगे तो।
चलिए, जिस व्यक्ति को बाबा के सवालों का सामना करना है, जो बाबा को परीक्षा लेना है बाबा का कि बाबा ढोंगी है या फिर अंधविश्वास फैला रहे हैं, वैसे व्यक्ति को बाबा का चैलेंज है। बाबा का नहीं बल्कि संतो बाबा की कृपा से चैलेंज है। वो व्यक्ति धाम में आए और लाइव उनका उस दिन रिकॉर्डिंग होगा। आपका जो सवाल है बाबा आपको पूरे भीड़ से उठा के आपके सवाल का जवाब देंगे। सही बोल रहे हैं हम?
देखिए, अभी तो लाइनिंग सिस्टम में है, वो बैठाने वाला सिस्टम नहीं है, लेकिन वो लाइनिंग सिस्टम से आ जाएंगे और पूछेंगे तो जवाब का सवाल मिलेगा उनको।
आपके पास आ जाएंगे तो?
अभी तो लाइनिंग वाला सिस्टम है ना, जैसे हर जगह रहता है कि पूरा वहाँ से उठाया जाता है, वो वाला सिस्टम अभी नहीं हुआ है, क्योंकि उतना व्यवस्था पहले नहीं था।
जी। जी।
अब व्यवस्था किया जाएगा तो होगा, तो उठा के लाया जाएगा।
नहीं, एक दिन हम लोग आपको देखे थे भीड़ में, आप एक महिला के बेटी को सांप काट लिया था और आप एक मतलब उसको पीछे से बुला के बोल दिए तुम्हारे मतलब तुम्हारी बेटी को सांप काटा, आप कैसे जान गए?
बहुत भीड़ कम था ना, चार सौ पाँच सौ हजार तक था, अभी तो दस हजार है ना, अभी तो बहुत ज़्यादा है।
जी। हम्म। तो आप उस भीड़ में से लोगों को उठा के नहीं बता सकते हैं कि क्या उनके मन में चल रहा है?
स्पेस कम है ना, तो अफरा तफरी बहुत ज़्यादा है, शांति कोई नहीं रहता है।
हम्म।
शांति नहीं रहने के वजह से अभी पूजा को बंद किया गया और नहीं उठाया जाता है।
अच्छा बाबा, ये देख रहे हैं कि लगातार यहाँ पे भीड़ बढ़ते जा रहा है और भीड़ बढ़ने के चलते लोगों को बहुत सारी परेशानियां आ रही है, कब तक ये व्यवस्था सुदृढ़ हो जाएगा?
कल से चालू है, आज तो ग्रामवासी का बैठक हुआ है, समर्थन मिला है, कल से किया जाएगा।
हम्म। अच्छा, वैसे लोगों को क्या कहना चाहेंगे जो बाबा पे बहुत भरोसा करते हैं? आपका वीडियो लगातार सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है, बहुत लोग भरोसा भी करते हैं कि संतो बाबा के दरबार में हम जाएंगे मेरा सब दुख दूर हो जाएगा, उसको क्या कहेंगे आप?
बोलते हैं यही कि अगर आप लोग संतो बाबा धाम पे आते हैं, अगर हमसे नहीं मिल पाते हैं, मिलना तो संभव भी नहीं है कि इतना ज़्यादा भीड़ में हम सबसे कैसे मिल पाएंगे। अगर हम नहीं मिल पाते हैं तो यहाँ की जो ग्रामीण है उनका कहना है कि एक पोखर है बाबा के आगे में, आइए आप लोग उस पोखर में स्नान कीजिए, बाबा का विभूति लगाइए जाइए, फिर भी आपका मनोकामना सिद्ध होगा।
हम्म। चलिए देखिए, ये बड़ी बात है, ये बाबा जो आज बोले हैं ना, आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। दस हजार बीस हजार लोग आते हैं, बाबा इतने लोगों से नहीं मिल पाएंगे, कभी हो ही नहीं सकता है कि एक आदमी बीस हजार लोगों से कैसे मिल के बात करेंगे। तो बाबा बहुत बड़ा संदेश आप लोगों के लिए दिए हैं कि अगर आप लोग बाबा से नहीं मिल पाते हैं तो बाबा के मंदिर के सामने जो पोखर है आप उसमें स्नान कर लीजिए, उसके बाद विभूति जो होता है वहां पे जाके लगाइए विभूत, उसके बाद आपका सारा दुख दूर हो जाएगा। सही बात है
हम इसलिए बोले हैं उसमें स्नान करने के लिए कि माना जाता है कि उसमें बहुत शक्ति है।
जी। जी।
अगर हम पहले नहीं थे, आठ साल से पहले हम नहीं थे, तो ग्रामीण को ऐसा कुछ भी होता था तो पोखर का जल छीट लिया करता था और बाबा का विभूति लगा लिया करता था तो ठीक हो जाता था।
हम्म।
जिस तरह से अभी हो रहा है उस तरह से पहले हो जाता, चमत्कार होता था पहले से भी।
अच्छा, एक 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 सवाल है बाबा कि आपके ऊपर बाबा का इतना आशीर्वाद कैसे आ गया, कैसे चमत्कार आपके द्वारा हो जाता है?
भगवान का श्रद्धा हाँ, हो सकता था।
और भी तो कोई दूसरा हो सकते थे।
भगवान का कहीं ना कहीं बहुत बड़ा हम पे आशीर्वाद है, श्रद्धा है, इसलिए होता है।
हम्म। हम्म।
अगर नहीं रहता संत बाबा का श्रद्धा विश्वास, और मेरा विश्वास भगवान पे नहीं रहता, मेरा आस्था अगर संतो बाबा पे नहीं रहता, सनातन पे नहीं रहता तो नहीं होता।
अच्छा, यहाँ पे देखते हैं कि बहुत सारे धर्म के लोग आते हैं, मुस्लिम धर्म से भी आते हैं, हिंदू धर्म से भी आते हैं, अलग अलग जाति से भी लोग आते हैं, देश विदेश से भी लोग आते हैं, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे जो दूसरे धर्म से भी आके आप पे भरोसा करते हैं, बाबा पे भरोसा करते हैं?
देखिए, सबका दिमाग तो एक ही है, खून तो एक ही है। आप भरोसा करके आइए, चाहे जो भी धर्म से हैं, दिल में बसा लीजिए संत बाबा को, ज़रूर मन्नती पूरा होगा।
पूरा हो जाएगा।
हाँ हो जाएगा, बसा के आइए दिल में, किसी भी धर्म से आइए, किसी भी कास्ट से आइए, लेकिन संत बाबा को पहले मान लीजिए कि हाँ है, फिर आइए तो फिर होगा, नहीं मानना है तो नहीं होगा।
हम्म।
आप देखे होंगे इससे शुक्रवार के दिन हम एक मुस्लिम लड़की को देखे थे, लड़का को देखे थे, लड़का, हाँ।
हम्म। लड़का बोल दिया था, बोला था वो, उसका वीडियो भी मेरे पास लाइव है।
लैब है आपके पास, लमसम उसका उम्र था दस ग्यारह साल।
बिल्कुल है। दस से ग्यारह साल। हम्म।
पहले उनके मम्मी से हम पूछें कि आप मुस्लिम धर्म से हैं, आपको विश्वास है?
हम्म। आप उनका नाम पूछे थे तो वो आप नाम बोले थे वो।
हाँ विश्वास है, तो बोला विश्वास है बाबा तब ना आपके पास आए हैं, अगर नहीं बोलेगा तो यहीं मर जाएंगे।
हम्म। अच्छा।
शायद कोई कोई सोशल मीडिया से वीडियो भी बनाया गया था, आप भी शायद थे।
जी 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 बनाए थे।
उन्हीं के विश्वास के अनुसार अगर हम बेबूती और फूल बाबा के स्थान से ला करके गला में लिया लगा करके ठोक दिए और बच्चा से सारा कुछ पूछ लिए, घर तक का नाम पूछ लिए, सब बता दिया तुरंत के तुरंत। और सुन देखे अपने आंख से अपना पूरा हम पर हमको भी ज़्यादा भरोसा और विश्वास हो गया कि बोलना स्टार्ट कर दिया, प्रारंभ कर दिया, सुनना प्रारंभ कर दिया, स्टार्ट कर दिया। और मेरा भी मन खुश हुआ, बहुत ज़्यादा खुश हुआ, मेरे आंख में भी आंसू आ गया तभी।
जी हाँ, देखे थे हम लोग।
हाँ
अच्छा, आप जो आ, बाबा जो है आपके द्वारा लोगों पे कृपा करते हैं, क्या उसके बाद आपको पता होता है कि किसको क्या कृपा हुआ है या फिर वहीं भूल जाते हैं सब कुछ?
देखिए उतना तो पता नहीं रहता है, फिर भी पता चलता है, चलता है, लेकिन नहीं तभी भी पता चलता है, लेकिन उतना पता नहीं चलता है।
जी, बाद में भी पता चलता है। अच्छा।
ये मन में आता है कि इसको ये बोलो, यही बात सच्चाई है।
हम्म।
मेरे मन में आता है कि ये बोलो, दिल अलाउ करता है कि ये बोलना चाहिए इसको, यही बात है इनके पास।
हम्म।
पूरा दिल लगता है कि इसी बात को, जैसे आ, किसी व्यक्ति में नहीं कुछ कौन चीज़ बस जाता है, निकालने के लिए बहुत कोशिश करता है तो तो भी नहीं निकलता है। उसी तरह से बस जाता है कोई सवाल कोई बात कि इनको निसंतान है, संतान नहीं हो रहा है, सच बात यही है कि संतान इसको नहीं हो रहा है, ये बोलो तुम।
हम्म।
हाँ मन में होता है, हम अगर रोक पे अगर रोक भी नहीं पाते हैं कि ये बात हमको नहीं बोलना है तो निकल जाता है वो बात कि ये बात है आप में।
आपके धाम पे जो लोग आते हैं उनसे आप क्या लेते हैं?
हम तो अभी तक में आठ साल से कुछ नहीं लिए हैं, हम कुछ नहीं लिए हैं, लेकिन वो ले करके आते हैं, ले करके क्या लाना चाहिए वो हम बता देते हैं।
कुछ भी नहीं। हाँ, क्या लाना चाहिए ये बता दीजिए। बिल्कुल।
सबसे पहले तो अर्जी लगा करके जब आते हैं तो एक हो गया वो निमंत्रण देना। आपको हम निमंत्रण दे रहे हैं बाबा कि आप मेरा अर्जी स्वीकार कीजिए, हम जो कष्ट से आए हैं कष्ट का निवारण कीजिए।
हम्म।
ये काम करना चाहिए हर श्रद्धालु को, इसलिए करना चाहिए कि उसमें अर्जी लगाने से
घरे से घरे से दे देंगे निमंत्रण कि आने से पहले।
नहीं, घर से घर से अगर आते हैं लेकर के तो अति उत्तम है। यहाँ लेते हैं तो यहाँ क्या है नहीं है कौन पता है, किसको पता है।
हम्म।
घर से आते हैं तो पीला चंदन ले लीजिए, पीला जनेऊ ले लीजिए, क्योंकि बाबा को पीला ही सब कुछ चढ़ता है।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
पीला चंदन ले लीजिए, पीला जनेऊ लीजिए, थोड़ा प्रसादी में आपको जो मन भा जाते हैं, फल भा जाते हैं तो फल ले लीजिए, मिश्री भा जाते हैं मिश्री लीजिए, जो होता है मिठाई होता है तो जो होता है, नहीं होता है तो नहीं भी लीजिए।
किसी पन्नी में या लाल कपड़ा में बांध लीजिए, नहीं तो सिक्की का डाली में ले लीजिए। अगर ये सब व्यवस्था नहीं है, ये सब लाने में अगर दिक्कत है, बहुत दूर से आ रहे हैं, तो यहाँ आ जाइए। यहाँ आप सिर्फ मनोकामना सिद्ध करके रख दीजिए, हो गया।
अच्छा, ये सबके लिए है या फिर जो बच्चे वाली महिलाएं अक्सर आती हैं आपके धाम में कि उनको बच्चा नहीं होता है, उसके लिए स्पेशल डाली लगता है?
देखिए, निसंतान के लिए जिसके पास संतान नहीं है उसके पास ये नहीं है, उसके पास दूसरा अर्जी है।
जी, उसके लिए भी बता दीजिए।
उसके लिए ये अर्जी है कि जिसके पास गोद सोना है, कोई बाल बच्चा नहीं हो रहा है, तो पांच फल लेना है, कोई भी फल पांच लेना है, हर फल जोरा जोरा ही होना चाहिए, क्योंकि एक पति खाएंगे एक पत्नी खाएंगे, उन्हीं का फल उन्हीं को लौटाया जाए, लौटा दिया जाता है।
हम्म।
हम नहीं रखते हैं, कुछ नहीं रखते हैं। उसमें से हम निकालते हैं एक, एक डुराडर एक जनौ, दो डुराडर लिया जाता है, दो जनौ लिया जाता है।
हम्म।
पान सुपारी अगर उसमें डालना है तो आप डाल दीजिए, ले आइए, लाल कपड़ा से ढक करके ले आइए। फिर यहाँ लौटाया जाएगा, उसमें विश्वास के साथ दिया जाएगा, baba के आशीर्वाद के साथ दिया जाएगा। आ, अगले बार आप लोग अगर आए होंगे तो देखे होंगे पांच निसंतान को संतान प्राप्त हुआ था।
जी जी। अब तक मैं आपके धाम से कितने लोगों को संतान प्राप्ति हुई है टोटल?
हम अब तक में अपने हाथ से डायरी मेंटेन जो किए हैं ना, एक पंद्रह वाला जो कॉपी आता है ना, फुल कर दिए हैं, फुल कर दिए हैं।
फुल कर दिए हैं। अब भी डायरी मेंटेन करते हैं या पहले वाला है वो?
अभी भी है थोड़ा, लेकिन पहले वाला तो दिल्ली में छूट गया, दिल्ली पूजा करने के लिए गए थे तो अभी कुछ कुछ अभी भी है।
जी। हम्म। हम्म। अच्छा, यहाँ पे कोई व्यवस्थापक है या फिर आप ही सब कार्य देखते हैं इस वक्त?
नहीं, पहले तो नहीं था, लेकिन ग्रामीण के सहयोग से अब बन चुका है।
अच्छा, इस धाम का कोई संपर्क नंबर होगा जो लोग पता कर सके कि कब धाम लगता है, कब नहीं लगता है, कब आना चाहिए, कब नहीं आना चाहिए, कैसे आना चाहिए? ये लोग दूर दूर से आते हैं, उसको पता घर से चल जाए।
हम तो चाहेंगे आप ही लोग के संपर्क से आ जाना चाहिए, क्योंकि हम अपना एक कांटेक्ट नंबर दिए थे, एक कॉल आया उससे बात करते हैं, तब तक में पांच वेटिंग चल जाता था।
जी।
तो हम सिम को लास्ट में क्या करते हैं, परेशान हो गए, इतना आने लगा कि इतना आने लगा कि एक कॉल से बात कर रहे हैं, वहाँ वेटिंग दिखा रहा है हमको।
ए, baba ये वहाँ पे हम रोक देते हैं आपको।
फिर
आपका कोई सोशल आईडी है क्या? धाम के नाम से कोई आईडी है?
हाँ, देखिए,
आप उस पर अपडेट कर दीजिए कि कब धाम लगेगा, कब नहीं लगेगा।
देखिए
एक पोस्ट अगर आप डाल देंगे तो लोगों को पता चल जाएगा।
देखिए, अगर ये बात पूछे हैं तो हम यूट्यूब से भी बताते हैं, फेसबुक से भी बताते हैं, अपने चैनल से सब कुछ बताते हैं।
जी। आपके अपने चैनल से ये बता देते हैं कब धाम लगेगा कब नहीं लगेगा।
और चैनल का नाम ये है संतो बाबा जीवछपुर चैनल का नाम है।
चैनल का नाम बता दीजिए baba. हम्म।
उस पर मेरा फोटो भी लगा हुआ है। उस पर हम ये भी बताते हैं, कोई अगर दुख दुख से पीड़ित है उनके लिए जड़ी बूटी से अगर वो ठीक होता है तो उनके लिए हम जड़ी बूटी के माध्यम से भी बताते हैं।
अगर उनको ये लगता है कि हम नहीं जा पाएंगे वहाँ तक, यहीं से कुछ बता दे baba, तो हम वो वीडियो में ये भी बताते हैं कि आप घर से कैसे ठीक हो जाते हैं।
जी।
संभव प्रयास करते हैं और लगाने का प्रयास करते हैं। और फेसबुक से सुरेश कुमार के नाम से हम आईडी बनाए हैं, वो उस पर लाइव भी देते हैं फेसबुक पे और बताते भी हैं।
जी। अच्छा, एक सवाल है, baba का शादी हुआ है कि नहीं हुआ है?
नहीं हुआ है,
शादी करेंगे या नहीं करेंगे?
ये तो माता पिता न जानेंगे, माँ baba न जानेंगे।
अच्छा, आपकी मर्जी क्या है? आप तो शादी का उम्र हो गया, कितना डेट ऑफ बर्थ क्या है baba का?
देखिए सर, एक एक दो हज़ार डेट ऑफ बर्थ है।
जी।
हाँ
तो अब तो शादी विवाह करने का उम्र हो गया है, शादी करना है या फिर बाल ब्रह्मचर्य रह के baba का सेवा करना है?
देखिए, शादी तो सबको करना है, हम अगर बताते हैं तो ये अभी कोई राय नहीं है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
करना है कि नहीं, अगर करना भी है तो अभी नहीं करना है।
जी।
अभी थोड़ा भक्त लोग जो आते हैं सबका सम्मान करना है, सबका आदर लेना है, सबका सब में प्रेम बांटना है। अगर मम्मी पापा चाहते हैं तो उनको हम ठुकरा भी नहीं सकते हैं, क्योंकि उनका उन्हीं का हम जन्म दिए हैं तो सबका सेवा कर रहे हैं।
अच्छा।
अगर वो नहीं देते तो सबका सेवा हम कहाँ से करते हैं।
हम्म।
तो उनका जो आदेश होगा हम पालन करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद है baba आपको कि आपने सारे सवाल का जवाब दिया और उम्मीद करते हैं आप लोगों को भी baba से जो पूछना था, जो जानकारी लेना था, हमने लेने का प्रयास किया। बाकी अगर अब भी आपको कोई सवाल है, सवाल आपके दिल में बचा हुआ है कि baba से जानकारी लेना है, तो हम उम्मीद करेंगे आगे भी हम आके baba से बात करेंगे। आप लोग अपना राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि baba जो बोल रहे हैं क्या उसमें आपको क्या लगता है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। TV TIMES देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।